मुंबई से गोरखपुर जाने वाली गोदान एक्सप्रेस में आग लगने का मामला सामने आया है। बताया जा रहा है कि ट्रेन मुंबई से चल कर महराश्ट के नासिक रूट स्टेशन के पास पहुंची थी। इसी तोरान गोदान मुंबई LTT गोरखपुर एक्सप्रेस के आखरी वाली लगेश बोगी में अचानक आग लगने की घटना सामने आयी। आग लगने की जानकारी मिलते ही यात्रियों में हलचल तेज हो गई अफरा तफरी का माहौल हो गया और ट्रेन को रोग दिया गया। एहतियाद के तोर पर ट्रेन के बाकी हिस्सों को लगेश कमपार्टमेंट से अलग कर दिया गया। पूरा मामला दोपहर करीब तीन बजे का बताया जा रहा है। वहीं इस हादसे में किसी के घायल होनी की कोई जानकारी सामने नहीं आई है। मौके पर फायर ब्रिगेट की टीम पहुच गई और आग पर काबू पालिया गया है। एक शक्राग मेरा?